नमस्कार आज की इस सेशन में हम इंट्रोडक्शन टो इटी सिस्टम्स लैब कोर्स कोड टू जीरो जीरो सेवन की लैब 11 जो की ओपन ओफिस इंप्रेस या पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के उपर है के बारे में चर्चा करेंगे ओपन ओफिस जैसा कि हम हमारे पिछले दो सेशन में ओपन ओफिस के एक डोकुमेंट राइटिंग और एक्सल शीट क्रियेट करने के जो सॉफ्ट्वेर है उनके बार में पहले से ही चर्चा करते हैं ओपन ओफिस एक फ्री बेर है इसके लाइसेंस के लिए आपको कोई फीस पे नहीं करनी पड़ती है और यह सारे फीचर्स आपको अविलेबल करवाता है जो कि एक माइक्रोसाफ ओफिस जैसे कोई भी डोकुमेंट राइटिंग या ओफिस सूट जो है वो आपको यूज करने के लिए और इसके लाइसेंस के लिए आपको कोई फीस पे नहीं करने पड़ती है तो ओपन ओफिस इंप्रेस जो है उसका प्रेयोगम मुख्यत है हमारा जो प्रेजंटेशन होती है पीपीटी जिसे हम कहते हैं वो बनाने के लिए किया जाता है और जब भी जैसे यह हम अभी जो मैं आपको प्रेजंट कर रहा हूँ यह एक पारपॉंट स्लाइड है और पीपीटी है बिसिकली पारपॉंट प्रेजंटेशन तो इस तरीके का अगर आपको कोई डॉक्मेंट करना है तो आप ओपन ओफिस इंप्रेस का प्रियोग कर सकते हैं और और परदर यह आपका एक लिंक है ओपन ओफिस की ओफिसियल साइट का जहां पर आपको इससे समंदित जो मैनुल है वह आपको मिल जाएंगे तो परदर अगर आपको कोई भी डाउट हो या रेडी हुआ आप इसको रेफ्टर कर सकते हैं या पर हमें बताईए आप बताए एक डॉक्तिमेंट या पीपीटी क्रियेट करके देखते हैं कि किस तरीके से और क्या क्या फीचर इसमें वहारे पास अविलेबल है पर पटेजिए आपका इसे तरीके से होता है सबसे से किस तरीके का प्रेजेंटेशन जाहिए या किसी और लडिव ये दृशन टैंपलेट चाहिए ऑसलेगे और आ परनोवाा एक्से का आकशे करना है तो इसको इसके बाद्ऑ माल लीजे हमें empty presentation चाहिए तो हमने next कर रही है presentation background की अगर बात करें तो background हमें black and white चाहिए या blue water में चाहिए या blue lines and gradients में चाहिए तो यह इस तरीके के आपके पास कही सारे options हैं यह देखे इसका preview यहाँ side में आपको लिख रहा है यही इस तरीके से तो यही इसकी styles है और इन में से आपको किस type का जो है वो feature आपको select करना है यह इन में से आप select कर सकते हैं select and output medium अगर आपको screen पे output चाहिए या slide में चाहिए या overhead sheet पर चाहिए या paper पे चाहिए output की style का आपको चाहिए मालेजे हम screen में ही देखते हैं तो यह इस तरीके का आपका जो है यह देख सकते हैं आप और यह आपके जो है वो slide के अलग-अलग design से जो कि आप यहां पर देख रहे हैं और इस में से जो भी आपको अच्छा रगता है आप इन में से select कर सकते हैं यह देखें आपको पास कई सारे attractive जो है and slides जो है वो available है और माली जो हम यह वाला slide जो है वो लेके चलते हैं फिर हमने next कर लिया अगर effect आपको चाहिए कि किस तरीके से आपके जो text है वो one by one आएंगी line है तो माली जो हम कर देते हैं कि wipe up कर देते हैं छीक है speed इसकी medium रखते हैं इस तरीके से जो आपका text आएगा यह देखें और presentation time जो है वो automatic भी आप कर सकते हैं यानि कि अपने आपकी अगली slide जो है वो चलेंगी और default यानि आपको next की जो है वो press करने पड़ेगी अगली slide के लिए इसके बाद हम create कर लेते हैं जब हम create करेंगे तो देखते हैं पहली slide आपकी किस तरीके से खुलके आती है यह देखें यह आपका तरीक जो हम नॉर्मली टॉपिक का नाम लिखते हैं इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं थिक है तो मुख्य तरीके से हम लिख सकते हैं या पिर आप इस तरीके से भी क्रिएट कर सकते हैं तो आपका टाइटल जो अगर आप लेना चाहें सकते तो आप इस फर्मेट में भी ले सकते हैं तो यह आपके पास कहीं सारी फीचर्स अभलेबल हैं जैसे कि मान लिजे हम कर देते हैं इसको इसका नाम हम टेस्टिंग देते हैं ठीक है तो इस तरिके से आपका और हीट हो जाएगा तो इसमीं भी अगर इन सब्सक्रTo relates, जयें जायें तो आप इंसर्ट में जाए इंसर्ट में जाकर फिर यहां कर आपको जो आप देख सकते हैं तो इस तरीके से जो है आप इंसर्ट कर सकते हैं और यह आपका फर्मेट है फ्र्मेटिंग की आपके तूल्स होगी तूल्स में spelling चेक करना है, language आपको इसी gallery यह सब आप देख सकते हैं, slide show अगर आप देखेंगे तो slide show याने की, full screen में one by one जो आपकी slide चलती है, वो आपका slide show हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से जो है, आप इसके जो अलाग रख features हैं, आप उनको use में ले सकते हैं, और यह properties का ह यह master page हो गया आपका, master pages में इस तरीके से आपको यह text contents जो है, तो दिखेगा, और यह आपके पास और भी कई सारे available जो है, वो templates हैं, जिनका आप दूज में ले सकते हैं, ठीक है, और slide transition और एक slide से दूसरे slide में जब आप जाते हैं, तो आपका किस तरीके का जो है, वो animation इसका हो गया, ठीक है, और इस तरीके से जो हैं, आपके पास बहुत सारे features यहाँ पर available हैं, जो कि आप use में दे सकते हैं, और इन में से देखे, जो आप page number इसमें आप insert कर सकते हैं, bottom में, यह आपका page number का खुल के आ जाएगा, ठीक है, पेज नमबर में आपको date चाहिए, य आपको slide number अगर आपको insert करना है, तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से जो है, आप इसमें, अपना, जिस भी तरीके से आपको इसको format करना है, आप इसमें कर सकते हैं, अपनी need की according, ठीक है, और इसमें जो है, एक, आप यहाँ पर देखें, कि objects की अगर आप बात करें, तो objects में देखें, आप नया object इस तरीके का जो है, वो create कर सकते हैं, और इसके बाद, यह देखें, ठीक है, यह इस तरीके का एक आपने object create कर सकते हैं, और इसमें जो भी आपको देखें, यह आपके shape जो है, वो आप insert कर सकते हैं, और इन में से भी आप एदर श्येप आप यहां से हाइडाउट कर सकते हैं ठीक है इसमें और भी बहुत सारी चीजें है जो कि आप इसमें आप इसमें आप इनसर्ट कर सकते हैं इसमें आप इसको कर दिए तो इसके डबल क्लिक करेंगे तो इसक्वायर आप यहां पर लिख सकते हैं तो इस तरीके से जो है आप यहां पर देख सकते हैं तो आप अपव सकते हैं और फ़र्मुला ब्याप इसमें इंसर्ट कर सकते हैं ठीक है तो और भी बहुत सारे चीज की से यहां से आपका कलर सैट होगा कि आप कौन से अधृट से कलर में लिखना है ठीक है और इसके बाद इसके डबल क्लिक करेंगे तो यह आपका का आपको टेक्स चाहिए, साइज इसका अगर आपको बढ़ाना है कम करना है, यह यहां से आप कर सकते हैं, यह text-क font है आपको font जो है वह वह चेंज करना हो, तो यहां से आप कर सकते हैं, इसमें भी देखिये आपको export video directly का option बिलता है तो आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं और इसमें और भी अगर आपको जिसे कुछ या टाइम या और का नाम फेज नंबर फाइल नेम कंटेंट यह अगर आपको इंसर्ट करना हो तो आपको वह भी इसमें कर सकते हैं आपको यह देखिं आपका बेसिक फीचर सें इसमें और अगर आप यसको नीचे भी देखें तो नीचे भी आपके पास यह इसके आपज़ेक्ट वो अबलगे तरह करने के लिए तो इस तरीके से जो है आप इसमें घ्राइब को केवल टेक्स्ट फिल्ड जैसे इंसर्ट करना आप यहां से कर सकते हैं हेलो गोल्ड है और इसका अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप यहां से कलर भी चेंज कर सकते हैं तो इसमें बहुत सारे और भी आपके पास पीचर अविलेबल हैं ठीट है अपने हिसाब से आप जो है इसमें यह देखिए तो यह इसके फर्मेटिंग आप यहां पर कर सकते हैं अगर आपको अनिमेशन जो है वो चेंज करना हो तो आप इसको भी चेंज कर सकते हैं और इसमें देखिए और अगर आप देखें तो इसके color को मालेजे आपको yellow करना है आप इसको yellow color में भी ला सकते हैं ठीक है तो यह आपका background color का हो गया ठीक है अगर आपको किसी color इसमें कोई color देना है तो आप इसमें कोई color दे सकते है background में एस तरीके से आप पर्मटिंग इसमें अपने एसाप से कर सकते हैं खे साज़ को अगर आपको टेक्स को mermaid कर Branch shadow देनी है आप shadow दे सकते हैं छाया की यह आपका एक basic mean format career का यहाँ पर आप इसमें बिक करना चाहिए आप अपने कर सकते हैं अगर इसको आप पूल स्क्रेंड में देखें अगर इसको हम देखें तो इस लाइड शो यहां पर जा सकते हैं और श्लाइड शुरू कर सकते हैं और इस तरीके से यह इन आएगा सकते हैं तो यह पर आपको नहीं लाइड करना हो किस तरीके की स्क्राइड बखें आपको ऑको और थरीक Charac teak तो आप slide layout जो है उसमें जाहिए और slide layout में वालेजिए आपको इस तरीके का कुछ चाहिए या इस तरीके का अगर आपको चाहिए तो आप इसमें यह select कर सकते हैं वालेजिए second slide second slide और फिर देखें यहां पर अगर आपको कोई भी टेक्स तोखना है hello how are you we are learning power coming slide तो इस तरीके से जो है आप इसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं use में ले सकते हैं और इसमें अपनी slide जो है वो आप create कर सकते हैं ठीक है तो यह आज के लिए बस इतना ही और हाँ इसमें आप file को जब save करेंगे तो आप इसमें save as करिए और save as करने के लिए आपको फिर यहां पर कई सारे option दिखेंगे आप ODF presentation ODT format में भी कर सकते हैं OTP में भी कर सकते हैं और DPT में भी कर सकते हैं DPT का option भी आपके पास यहां पर available होता है ठीक है तो यह कई सारे आपके पास यहां पर options available हैं इसको save करने के लिए और अगर मान लीजे इसको आप PDF की form में save करना चाहें तो यहां पर जाहिए और export as का option आपके पास आएगा आप इसको PDF format में भी save कर सकते हैं ठीक है और अगर आप export करेंगे तो export में देखेंगे आपके पास इतने सारे options हैं बने के इ stab NHS ओन फ्रेक्रां सकते हैं अप सब्सके और करने कर सकते हैं तो यह कहीं सारे есяं अपको एपकी parfर्मेट में इसको इसको प्रेक्टेस करने मिलेगा अगर को आईश्या जाहिए आपको समस्या हो कोई अगर ना समझना है कोई बात तो आप हमें बढ़ाईए हम उसको जरूर डिस्कस करेंगे ठीक है चलिए तो आज की सेशन में बस इतना ही धन्यवाद